आज के लेक्चर में हम डिस्केशन करने वाले हैं इंट्रदक्शन तो नेट्वर्क डेटी का जो अगला सब्जेक्ट शूरू होने वाला है वो है इंट्रदक्शन तो नेट्वर्क इसका जो फर्स्ट क्वेस्टन है वो इस नेट्वर्क इस पूरे परग्राफ का मतलब यह है कि अगर हम एक या एक से ज्यादा कंप्यूटर आपस में कनेक्ट कर सके किसी खास वायर के जरिये किसी खास मीडिया के जरिये मीडिया का मतलब वायर होते है ठीके या तारे वागिरा होती है उसको हम मीडिया कहते है मीडिया का मतलब सोर्स होता है या जिस जरिये से हम कंप्यूटर आपस में कनेक्ट करते हैं जाहरी बात है कंप्यूटर जब हम आपस में कनेक्ट करते तो उसके लिए वायर्स की जरूरत पड़ती है नितारों की जरूरत पड़ती है तो उन तारों को या इन वायर्स को हम मीडिया कहते है वो हमारे पास वायर भी हो सकता है और वायरलेस भी हो सकता है ठीक है तो मकसद क्या होता है नेटवर्क बनाने का कि वो आप इसमें रिसॉर्स रिसॉर्स का मतलब क्या है कि वो चीज जो हमें मतलब एक फाइदा फह C उसमें एक करेका है हरडवेर है और सफ़्वेर में रिसॉर्स का क्या निर्क आधर में इसके स्ज्थ है पूरे network में शेयर करना है तो आप एक पूरे hard drive को दूसरे computer के साथ share कर सकते हैं यह को software का मतलब है कि अगर आपको operating system है वो एक ही computer में installed है और आप पूरे computers में आप उसको मतलब share करना चाहते हैं तो आप share कर सकते हैं निवे हमारे पास files भी होते हैं मुफटलिफ किसम के resources जो है वह available होते हैं network में जो हम एक दूसरे के साथ share करते हैं यह था network definition in network वह terminology है जिसमें हम computer जो है आपस में एकसाथ connect करते हैं किसी खास मकसद के लिए और वह मकसद वह होते हैं जो हमारा hardware हो या software हो आप इसमें share करने के लिए या आसानी पैदा करने के लिए ठीक है तो उसको हम network कहते हैं network के terminology में उसमें wire और wireless भी हो सकता है ठीक है तो यह हमारे पास था network now अब दूसरा क्या है कि the network computer can share anything include printers जिस तरह के मैंने कहा के network computer जो है वो आपस में बतलब printers भी share कर सकते हैं मिसाल के तोर पर मेरे साथ लेब में 25 computers है और 25 computers के लिए मुझे एक printer चाहिए तो मैं हर computer के लिए अलग-अलग printers नहीं ले सकता और मैं एक printer जो है as a resources के तोर पर इस्तेमाल करूँ तो एक printer जो है काम करता है पूरे network के लिए अगर कोई भी computer या कोई भी client जो है वो किसी file को print करना चाहते तो वो इसी एक ही printer से print होगा यहर computer के लिए अलग-अलग printer की जरूरत नहीं है यह नेटवर्क का सबसे बड़ा फाइदा है अब fix है यह अफेक्स devices है electronic messages है यानि emails वगेरा है वो हम आप इसमें share कर सकते है file and documents होगे modems हो गया data messages हो गये सो यह सारे जो है resources है यह सारे network में इस्तेमाल होते है a network provides two principal benefits network आपको दो मतलब फाइदे पहुंचाते हैं the one is the ability to communicate एक है कि आप आप इसमें communication कर सकते हैं एक दूसरे के साथ communication कर सकते हैं and the ability to share और दूसरा ability यह कि आप उसको share कर सकते हैं यह resources वगयरा data वो अपने information जो है एक दूसरे के साथ आप share कर सकते हैं तो यह था network का फाइदा के network हम क्यों बनाते हैं यह very important है for you guys now what is networking अब मैंने आपको network के बारे में बता दिया अब what is networking जिदातर network और network को mix up करता है अब मिक्स up नहीं करना network अलग चीज़ और network अलग चीज़ ठीक है तो network और networking में क्या फ़र्श इilly उने बता दिया लेकिन networking क्या चीज़ ओप networking 대 networking is basically concept ओप designing a network networking हम उस concept को कहते हैं जा हम कोई network design करते हैं उसको हम networking कहते हैं ठीक है so networking हम या network हम कैसे design करते हैं ठीक है like how network devices will communicate with each other के network devices है वो आप इसमें कैसे communication करेगा ठीक है और communication कैसे possible होगा उसके लिए क्या क्या चीज़े जरूरी है so next है how they will share resources hardware and software वो अपने hardware और software कैसे share करेगा ठीक है तो इसके लिए हम network designing करते हैं networking कहते हैं इसको या which physical and logical technology will be used या कौन सा physically या कोई logically जो technology है वो use होगा उसके लिए या which type of modem will be used या sorry medium will be used ओके कोई media हो medium हो wire हो या wireless हो use होगा which protocol will be used कौन सा protocol used होगा our all designing installation and configuration of a network is called networking या पूरा design हो या installation हो या configuration हो network का उसको होंगे तहें networking तो networking के बारे में आपको पता चल गया के network क्या होता है networking क्या होता है यानि कि इस networking में मतलब communication किस तरह होगा hardware resources के से share होंगे कौन सा wire terminology use होगा और medium कौन सा होगा physical technology होगा ठीक है कौन से technology होगी या कौन से protocol इसमें यूज होगे या इसकी इसको हम आगे लेक्चर्ज में इन्शालला एक एक को हम पढ़ेंगे के network के नेट्वर्क के नेट्वर्क के नेट्वर्क में हम फिजिकली डाइग्राम कैसी यूज करते हैं ये देखे पूरे सारे computer जो है वह आप इसमें connect है ये देखे आपको जो के कौन कौन से टाइप से और वह कैसे आप इसमें connect है और कैसे connection बनता है उसका ठीक है तो ये था हमारे पास फिजिकली डाइग्राम और नेट्वर्क इंग आप देख सकते हैं कि सारे computer जो है आप इसमें connect है now let's move on अब इसका advantages क्या है advantages of network sharing of devices आप इसमें हम devices share कर सकते हैं आप अपने cd-rom भी share कर सकते हैं hardware ड्राइव भी share कर सकते डेविटेड ड्राइव भी share कर सकते प्रिंटेर्स भी share कर सकते इस तरह बोथ से devices and scanners are examples of peripheral devices example of peripheral devices का मतलु ये कि हम वो computer के जो devices है वो हम एक दूसरे के साथ share कर सकते है with the help of network, network के जरीए we can also share these devices और हम ये सारे devices जो है आप इसमें share कर सकते हैं Sharing of program and data, यानि program या data जो है वो हम आप इसमें share कर सकते हैं In most organization, people use the same software and need access to the same information Safe software or same access उसको चाहिए यानि एक ही software से उसको access चाहिए एक ही software तो उसमें इस्तेमाल करना है information के लिए So it could be expensive for a company to buy a copy of program for each employee और ये तो company के लिए बहुत मुश्किल होगा कि वो हर employee के लिए एक program की copy खरीदेगा तो ये बहुत मुश्किल होगा तो एक copy जो है इसके लिए काफी है ज्यादा copies की जरूरत नहीं है तो एक copy जो है वो हम आप इसमें share कर सकते हैं Therefore with the help of network we can also sharing the same program and data हम अपने program और डेटा को एक ही मतलब share कर सकते हैं ठीक है ज्यादा तर हम share करने की जूरत नहीं है एक ही काफी है इसके लिए इसमें बहुत अच्छा होता है One of the greatest future of network are electronic mail जो communication के लिए हम इस्तिमाल करते है electronic mail यानि आम जुबान में इसको हम email कहते है ठीक है तो e का मतलब है electronic और mail तो mail होता है With email everyone a network can easily keep others और email की वज़ह से network लोग जो है easily अच्छलब आपिस में दूसरे के साथ post कर सकते है about important information important information के बारे में उसका दूसरा advantage यह कि security of information information की security होती है क्या होती है information की security network also allow the security of information network जो है आपको information की security फराहम करता है today data would be backup आपका data जो है उसका backup बन सकता है और duplicate on a network storage device shared by other और आप उसका एक duplicate data ले सकते हैं और उसमें आप store भी कर सकते हैं नहीं storage दिवाइस में आप store भी कर सकते हैं तो यह network security information है access to database database के लिए इसका access होता है network also enable user to login into many databases network आपको भी मतलब able बनाता है कि आपको database में login करने के लिए आप जा सकते हैं whether the private database of company चाहे वो private database का और public database available online through the internet या public database जो है online internet में उजूद हो यह access to database है तो network की जो advantages थे वो sharing of devices थे sharing of program and data better communications security of information access to database यह हमारे पास था network networking and advantages of networking सो दोस्तों आप इस वीडियो को सही तरीके से देख ले लेक्चर को note करें ठीके notes अगर चाहिए तो आप मुझसे contact कर सकते हैं इन्शल्ला मैं आपको notes provide कर दूँगा और इस वीडियो को आपस में लोगों के साथ बहुत ज्यादा शेयर करें ताके दूसरों को फाइदा कूना